हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं सिखाऊँगी आप सभी को परफेक्ट कोफ्ता बकरीद स्पेशल कैसे बनाएँ उसकी रेसिपी। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक मसाला प्रिपेयर करना है, जिसके लिए सबसे पहले एक पैन में मैंने लाल सूखी हुई मिर्च ली है और इसको मैं ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। आधे मिनट हुए हैं, मिर्चें फ्राई हो रही हैं तो इसमें हमें दो टेबल स्पून खसखस डालना है, यानी कि पोस्ता दाना, और इसे भी हमें इसी गर्म पैन में भून लेना है। जैसे ये भुन रहा है उसी टाइम पे हमें इसमें दखनी मिर्चें डालनी है वन टीस्पून, कबाबा या कबाब चीनी वन टीस्पून डालनी है, मेस फ्लावर हमें एक डालना है तोड़कर, चार पाँच हरी इलायची डाल रही हूँ मैं, दो इंच का टुकड़ा मैंने दालचीनी का डाला हुआ है, एक बड़ी इलायची यानी कि काली इलायची डाल रही हूँ मैं, साथ ही मैंने छः सात लौंग डाली है, शाही ज़ीरा मैं यहाँ पे वन टेबल स्पून ऐड कर रही हूँ। ये सारे मेंशन इंग्रेडिएंट्स जो हैं हमें इसमें डाल देने हैं और डालकर इसको आधे से एक मिनट तक बिल्कुल अच्छे से रोस्ट कर लेना है। इतना रोस्ट करना है कि इसकी भुनने की बहुत अच्छी खुशबू आने लगेगी। जैसे ही आप फ्लेम ऑफ कर चुके होंगे, आपको यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट डालना है दो टेबल स्पून, जितना आपने खसखस लिया है उतना ही लेना है। और लेकर बस इसको हल्का सा मिलाएं क्योंकि पैन गर्म है, ये हल्का भुन जाएगा। और अब इसे ट्रांसफ़र कर लीजिए एक प्लेट में, जिससे ये थोड़ा मसाला हल्का सा रूम टेम्परेचर पे ठंडा हो जाए, क्योंकि हम इसको ग्राइंड करेंगे। तो इस तरह से जब ये मसाला थोड़ा ठंडा हो गया है तो अभी हमें इसे ग्राइंडर जार में डालनी है और डालकर इसको ग्राइंड कर लेना है। थोड़ा ठंडा इसलिए करने बोल रही हूँ मैं क्योंकि जो ग्राइंडर अभी इसको मैं ग्राइंड करूँगी तो इसकी गर्मी से ये और ज़्यादा डार्क हो जाएगा, इसीलिए इसका फ्लेवर ज़्यादा नहीं हो जाए, इसीलिए मैं यहाँ पे इसको हल्का सा ठंडा करके ग्राइंड करके पाउडर कर लिया है, साइड पे कर लिया है। साथ ही मैंने यहाँ पे ब्रिस्ता बना कर रखा हुआ है। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन पाँच छः प्याज को अच्छे से फ्राई कर कर ब्रिस्ता कर लिया है। नेक्स्ट स्टेप पे हमने जो ग्राइंडर लिया था जिसमें हमने मसाले ग्राइंड किए, उसी में सेम ग्राइंडर में आपको हरा धनिया डालना है हैंडफुल ऑफ, साथ ही इसमें आठ दस हरी मिर्चें डालिएगा। साथ ही इसमें जो हमने फ्राई कर कर ब्रिस्ता रखी है ये पूरा डाल दीजिए और डालकर इसको बिना पानी के ड्राई क्रश कर लीजिए, जिससे कोर्स सा पेस्ट रेडी हो जाएगा। अभी एक लार्ज बोल लेना है जिसमें ये कोर्स पेस्ट डाल देनी है, साथ ही इसमें आपको कीमा डालना है। तो यहाँ पे जो परफेक्ट कोफ्ता बनाना है उसके लिए आपको बिल्कुल बारीक कुटा हुआ कीमा चाहिए होगा। यहाँ पे देखिए मैंने बिल्कुल इसको कुटा हुआ कीमा को दोबारा इसको चला लिया चॉपर में, जिससे ये बारीक हो गई है। साथ ही मैंने जो इसमें मसाला था, गरम मसाला प्रिपेयर किया है, वो डाल दिया। सारा मैंने इसी की मेजरमेंट से बनाया था तो सारा डाल दिया है। साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी पाउडर हाफ़ टी स्पून, जिससे बहुत प्यारा कलर आ जाएगा। अब इसमें हमें काली मिर्च का पाउडर ऐड करना है, तकरीबन हाफ़ टी स्पून डाला मैंने। और अब इसमें मैं दो टेबल स्पून नमक ऐड कर रही हूँ। नमक आप हस्ब ज़रूरत टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। साथ ही मैं यहाँ पे लहसुन की पेस्ट ऐड कर रही हूँ, तो दो टेबल स्पून लहसुन लगेगा हमें यहाँ पे, क्योंकि ये ज़्यादा क्वांटिटी में है। साथ ही इसमें हमें अदरक की पेस्ट डालनी है, तो एक टेबल स्पून मैंने अदरक की पेस्ट डाली है। अब इसमें हमें भुना और कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर वन टेबल स्पून ऐड करना है।
और इसमें हमें साथ ही में काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करनी है वन टेबल स्पून क्योंकि मैंने तीखापन के लिए हरी मिर्चें भी डाली हैं, प्लस ड्राई रेड चिलीज़ भी डाली थी ग्राइंड कर कर। कलर के लिए मैंने कश्मीरी मिर्च पाउडर डाली है। डालकर इन सारी चीज़ों को इकट्ठा हमें मिला लेना है और ये प्रोसेस आपको हाथों से मिलाकर अच्छे से मिक्स कर देना है, क्योंकि जितने अच्छे से हाथों से मसाला मिलता है, उतना अच्छा जायकेदार आपका कबाब बनकर तैयार होगा, ये कोफ्ता बनेगा। ये देखिए, इतना मैंने इसको मिलाया है कि ये बहुत अच्छे से मिल सा गया है और मसाले बिल्कुल इसमें मिलकर रच बस गए हैं। फ्लेवर भी बहुत अच्छी आ रही होगी, क्योंकि खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। तो यहाँ पे हमारा कोफ्ते का जो मिक्सचर है ऑलमोस्ट रेडी होने आया है। बहुत अच्छे से जब सारे मसाले मिल गए हैं, देखें इस तरह से बिल्कुल मिला मिला सा नज़र आ रहा है तो इस पॉइंट पे हमें इसमें ऑयल ऐड करनी है। ये ऑयल जो है हमारी फ्राई अनियन का ऑयल है, जो कि मैं हाफ़ कप यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। अभी मैंने थोड़ा डाला है, थोड़ा बाद में डालूँगी। यहाँ पे मैंने फ्राइड अनियन का ही ऑयल डाला है उसमें, क्योंकि उसमें एक अच्छी खुशबू होती है फ्रेंड्स, इसलिए आप वही डालिएगा। मैंने सरसों के तेल में प्याज फ्राई की थी और वही ऑयल मैंने यहाँ पे डाली है, आप घी में भी कर सकते हैं। और अब यहाँ पे हमें इसमें बाइंडिंग के लिए रोस्टेड चना पाउडर ऐड करना है और डालकर इसको बिल्कुल अच्छे से मिला देना है। तकरीबन मैंने हाफ़ कप यहाँ पे डाला है, जिससे बहुत अच्छी बाइंड आ गई है, इससे ज़्यादा इसमें नहीं डलेगा। और क्योंकि मैंने ये डाला तो अच्छी सी बाइंड होने के बाद में मुझे थोड़ा ड्राई लग रहा था, थोड़े मॉइस्चर के लिए मैंने दो टेबल स्पून ऑयल जो बचा हुआ था वो फिर से इसमें डाल दिया और डालकर मैं इसको बिल्कुल अच्छे से मिला ले रही हूँ। जैसे ही आप हाथों से मिलाएंगे ना, आपको अंदाज़ मिल जाएगा, तो आप इसमें पूरा अच्छे से डाल दीजिएगा और डालकर इस मिक्सचर को जितना आप हाथों से मिलाकर गूँथेंगे उतना अच्छा मसालों का फ्लेवर आता है और कीमे में ये मसाला मिल सा जाता है। अब जब ये पूरा मिक्सचर रेडी हो गया है तो हमें इसे कवर कर कर तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए साइड पे रखना होगा, जिससे थोड़ा रेस्ट मिल जाए और मसालों का अच्छा फ्लेवर इसमें आ जाए। तो रेस्ट पे रखे हुए इस मिक्सचर को हमारे तकरीबन पाँच से दस मिनट हो चुके हैं। अभी ये मिक्सचर रेडी हो गया है तो हमें क्या करना है कि थोड़ा थोड़ा इस मिक्सचर का पोर्शन लेना है और हाथों पे बिल्कुल इस तरह से राउंड बॉल्स बना लेनी है। बिल्कुल एक प्रॉपर लेमन साइज़ का बनाइएगा, जिससे परफेक्ट शेप रहेगा, दिखने में भी प्यारा लगेगा ये। देखिए मैंने इतने शेप का रखा है और बहुत अच्छे से मैं इसको गोल गोल बना ले रही हूँ, जिससे इसमें क्रैक्स नहीं पड़े हैं और ये बहुत अच्छे इवन से हो गए हैं। तो इसी तरह से आपको ये परफेक्ट कोफ्ता बना लेने हैं। सारे मैंने कोफ्ता प्रिपेयर कर कर एक प्लेट में रख लिया है फ्रेंड्स। और अब मैं आपको बताऊंगी कि आप इसको मेक एंड फ्रीज़ कैसे कर सकते हैं। तो बकरीद नज़दीक है, आप ना इस तरह से कोफ्ते बनाकर मेक एंड फ्रीज़ कीजिएगा। और जब कभी भी आपको बनाना हो, कोई सालन तैयार करना हो, तो आलू कोफ्ता बना सकते हैं, छोले कोफ्ता बना सकते हैं। इस तरह से आप अगर ज़िपलॉक बैग में डालकर इसे रखेंगे तो ये अच्छे से रहते हैं। तकरीबन पंद्रह बीस दिन तक आप इसको स्टोर कर सकते हैं और इसको यूज़ में ला सकते हैं। जब कभी भी आपके यहाँ पे मेहमान आए या फिर आपको बनाना हो, आप इसके सालन बना सकते हैं, इसको ऐसे भी फ्राई कर कर खा सकते हैं। तो मैंने आधा फ्रीज़ कर दिया है और आधा मैं आपको फ्राई कर कर दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ऑयल गरम कर लिया था। जब फ्लेम हाई पे ऑयल गरम हो गया तो मैंने कोफ्ता यहाँ पे डाल दिया है और डाल कर मैं इसको फ्राई कर ले रही हूँ।
आप किसी भी रेसिपी में कोफ्ता फ्राई कर कर भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। जैसे अगर आप कोफ्ता पुलाव वगैरह बना रहे हैं तो तो ये बहुत ही ज़बरदस्त कोफ्ते बनते हैं और इससे जो आपका जो भी रेसिपी बनाएंगे वो बहुत अच्छी लगेगी। ऐसे भी इसको खा सकते हैं आप, बहुत अच्छा एज ए स्टार्टर सर्व कर सकते हैं। ये देखिए कोफ्ता फ्राई हो गया है, तकरीबन चार पाँच मिनट में फ्राई होकर रेडी है और बहुत ही मज़ेदार खुशबू आ रही है और ये कोफ्ता लाजवाब सा बनकर तैयार हुआ है। सिंपली आप इसको प्याज के लच्छे और लेमन के साथ में सर्व कर सकते हैं। बहुत ही यूनिक है, बहुत ही अच्छा है। परफेक्ट कोफ्ता अगर बनाना है तो रेसिपी फॉलो कीजिएगा। जो मसाला मैंने प्रिपेयर कर कर बनाया है इसे, इसका जायका ज़बरदस्त होता है और आप इसको बनाकर स्टोर कर सकते हैं, सबसे अच्छी बात है। तो अगर आपको फ्रोज़न कोफ्ते खाने हैं तो इस तरह से कोफ्ते एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट जूसी सॉफ्ट से हमारे कोफ्ते ये बनकर तैयार हुए हैं, एक बार आप ज़रूर बनाएं। अगर आप इस तरह से कोफ्ते बनाकर रखेंगे तो आपका घंटों का काम मिनटों में हो जाएगा फ्रेंड्स, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे अगर आप मेरे नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह की धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपीज़ मेरे चैनल पे भी हैं, तो अगर आपने नहीं देखी हैं तो प्लीज़ जाएँ देखें, चैनल विजिट करें, वहाँ पर कुछ अच्छा नहीं आपको ज़रूर मिलेगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.